18 जुलाई 2022 को हमारे देश में राष्ट्रपति के चुनाव होने वाले हैं, जिसका रिजल्ट 21 जुलाई 2022 को आएगा। ये चुनाव डिसाइड करेंगे कि हमारे देश का अगला राष्ट्रपति यानी कि भारत का 15वां राष्ट्रपति कौन बनेगा। ये चुनाव बीजेपी के उम्मीदवार draupadi Murmu और विपक्षी दलों के उम्मीदवार yashwant sinha के बीच होगा, यानी कि इन दोनों में से कोई एक भारत का अगला राष्ट्रपति बनने वाला है। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताएं कि आपके हिसाब से भारत का अगला राष्ट्रपति कौन बनेगा, और कमेंट करने के बाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वापस आते हैं इस वीडियो के टॉपिक पे। अब अगर हम बात करें उम्मीदवारों की, तो 21 जून 2022 को सभी अपोजिशन पार्टियों ने मिलकर वाजपेयी सरकार में फाइनेंस मिनिस्टर रह चुके yashwant sinha को जॉइंट अपोजिशन का उम्मीदवार घोषित किया है। yashwant sinha पहले बीजेपी के बड़े नेता हुआ करते थे। वो वाजपेयी जी की सरकार में फाइनेंस और एक्सटर्नल अफेयर के मिनिस्टर भी रह चुके हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री बनने के बाद साल 2018 में उन्होंने बीजेपी को छोड़ दिया। yashwant sinha मोदी का विरोध करने वाले नेताओं में सबसे आगे थे। उसके बाद साल 2021 में उन्होंने टीएमसी को ज्वाइन कर लिया। yashwant sinha से पहले विपक्षी दलों ने शरद पवार को ये ऑफर दिया था कि वो प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट बन जाए, लेकिन उन्होंने मना कर दिया। उनको लगा कि अभी तक उन्होंने जो इतना बड़ा नाम कमाया है, भारत के बड़े नेताओं में से एक हैं, तो वो इतना बड़ा चुनाव हारना नहीं चाहते। इसलिए शरद पवार ने बहुत ही पोलाइटली राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार बनने के ऑफर को मना कर दिया। उनके मना करने के बाद ये ऑफर फारूक अब्दुल्ला को भी दिया गया, लेकिन उन्होंने भी मना कर दिया। और फिर महात्मा गांधी के पोते गोपाल कृष्ण गांधी को विपक्ष का राष्ट्रपति पद के लिए संयुक्त उम्मीदवार बनने का ऑफर दिया गया, लेकिन उन्होंने भी मना कर दिया। मतलब कि सिचुएशन ऐसी हो गई थी कि अपोजिशन पार्टियों के जो लीडर हैं, जो नेता हैं, वो पूरे देश में किसी कैंडिडेट को ढूंढ रहे हैं कि कोई तो ऐसा मिले जो राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनके चुनाव लड़ ले, लेकिन उन्हें कोई कैंडिडेट ही नहीं मिल रहा था। कोई भी बड़ा नेता राष्ट्रपति पद का चुनाव नहीं लड़ना चाहता, क्योंकि उन्हें ये साफ पता है कि वो ये चुनाव जीत नहीं पाएंगे। ये सारे नेता जानते हैं कि अपोजिशन पार्टियों के पास ये चुनाव जीतने के लिए जितने वोट वैल्यू चाहिए उतने उनके पास नहीं है। लेकिन फिर भी बड़ी मुश्किल से yashwant sinha ये चुनाव लड़ने के लिए मान गए। इसका एक कारण ये भी है कि आज yashwant sinha पॉलिटिकली जिस पोजीशन पे खड़े हैं, जो उनकी स्थिति है, उनके लिए ये चुनाव लड़ना ही अपने आप में एक बड़ी बात है। यहाँ मैं आपको बता दूं कि rashtrapati ke chunav बाकी चुनावों से बिल्कुल अलग होते हैं। इस चुनाव का रिजल्ट वोट वैल्यू से डिसाइड होता है और ये वोट वैल्यू की कैलकुलेशन कैसे होती है वो समझते हैं। rashtrapati ke chunav के लिए लोकसभा और राज्यसभा के सांसद और सभी राज्यों के एमएलए यानी कि विधायक इसमें वोटिंग करते हैं।
इस चुनाव में हर वोट की वैल्यू अलग-अलग होती है और ये वैल्यू हर स्टेट की पॉपुलेशन के बेसिस पर डिसाइड होती है। पॉपुलेशन के लिए 1971 के सेंसस को यूज़ किया जाता है, मतलब कि 1971 के जनगणना में जो पॉपुलेशन थी उसके बेसिस पे वोट वैल्यू डिसाइड होता है। इंडिया में उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है, इसलिए वहाँ के विधायकों की वोट वैल्यू भी सबसे ज़्यादा होती है। उत्तर प्रदेश के हर विधायक की वोट वैल्यू 208 है, मतलब इस हिसाब से उत्तर प्रदेश के सभी 403 विधायकों की वोट वैल्यू होती है 83,824। और वहीं सिक्किम के एक विधायक की वैल्यू सबसे कम होती है, यानी कि 7, क्योंकि 1971 के सेंसस के हिसाब से वहाँ की पॉपुलेशन 1971 में सिर्फ 2 लाख थी। इस हिसाब से सिक्किम के 32 विधायकों की वोट वैल्यू होती है 224। हमारे देश में कुल 4033 विधायक हैं और इन सबको मिला करके इनकी वोट वैल्यू होती है 5,43,231। वहीं लोकसभा और राज्यसभा के 776 सांसदों की वोट वैल्यू है 5,43,200, यानी कि हर सांसद की वोट वैल्यू है 700। तो सभी विधायकों और सांसदों को मिला करके उनकी वोट वैल्यू होती है 10,86,000। और राष्ट्रपति का चुनाव जीतने के लिए उम्मीदवार के पास 50% से ज़्यादा वोट वैल्यू होने चाहिए। और इस समय बीजेपी और उनकी सहयोगी पार्टियों के पास लगभग 48% वोट वैल्यू है, मतलब उन्हें सिर्फ 2% वोट वैल्यू और चाहिए। और अगर वाईएसआर और बीजेडी इन दोनों में से कोई एक भी बीजेपी के कैंडिडेट को सपोर्ट कर देता है तो वो ये इलेक्शन जीत जाएगा। अभी हाल ही में वाईएसआर के जगन मोहन रेड्डी और बीजेडी के नवीन पटनायक की मोदी जी से मुलाकात हुई थी और जिस तरह की खबरें सामने आ रही है उस हिसाब से इन दोनों का बीजेपी के कैंडिडेट के सपोर्ट में आना लगभग तय माना जा रहा है, जिससे कि इस बात के पूरे चांसेस हैं कि बीजेपी का कैंडिडेट ही भारत का अगला राष्ट्रपति बनेगा। बीजेपी ने draupadi Murmu को राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार घोषित किया है और वो भारत की पहली आदिवासी महिला है जिन्हें राष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनाया गया है। उनकी उम्र 64 वर्ष है और वो उड़ीसा के मयूरभंज जिले की रहने वाली हैं। वो साल 2015 से 2021 तक झारखंड के राज्यपाल भी रह चुकी है। उससे पहले वो रायरंगपुर से पार्षद और 2 बार विधायक भी रह चुकी है और तब की राज्य सरकार में उन्होंने मंत्री पद भी संभाला हुआ है। क्योंकि वो उड़ीसा की रहने वाली है तो बीजेडी यानी कि बीजू जनता दल उन्हें जरूर सपोर्ट करेगी। draupadi Murmu का जन्म 20 जून 1958 में हुआ था, यानी कि 20 जून 2022 को उनका जन्मदिन था और 21 जून को उन्हें राष्ट्रपति पद के चुनाव का उम्मीदवार बनाया गया। जन्मदिन के अगले दिन ही इन्हें इतना शानदार तोहफा मिल गया। draupadi Murmu के लिए हम कह सकते हैं कि इन्होंने नीचे से यानी कि ग्रास रूट लेवल से राजनीति के सफ़र में यहाँ तक पहुँची है।
इन्होंने नगर पंचायत का चुनाव भी लड़ा है, उसके बाद विधायक बनी, फिर मंत्री बनी, उसके बाद झारखंड के राज्यपाल और अब ये राष्ट्रपति बनेगी। और मुझे उम्मीद है कि उनका यह राजनीति का सफ़र, उनके जीवन का संघर्ष लाखों करोड़ों लोगों को इंस्पायर करेगा और उनकी ये जीवनी इस बात को साबित करती है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो आप भी अपने सपनों को पूरा करने के लिए कोशिश करते रहें, मंजिल एक ना एक दिन ज़रूर मिलेगी। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।